नमस्कार, मैं हूँ संदीप राय और आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स का लाइव। हमारे साथ आज हैं आम आदमी पार्टी के दिलीप पांडे जी।
नमस्ते।
नमस्ते। हाँ, तीन साल सरकार के पूरे हो गए हैं आम आदमी पार्टी के delhi में और हम लोग आज बातचीत करेंगे आ, उन वादों को लेकर के जिस वादे के बिना पर ये सरकार आ, ये पार्टी सरकार में आई और वो वादे जो अभी पूरे किए जाने हैं और उनका क्या खाका होगा, हम दिलीप पांडे जी से जानना चाहेंगे। क्या तीन साल में किया सरकार ने, लोग ये जानना चाहते हैं।
देखिए, ईमानदारी से अगर मैं बात करूँ तो delhi की सरकार ने वक्त की चट्टान पे पिछले तीन सालों में जो लकीरें खींच दी हैं, उससे ये साबित कर दिया है कि दरअसल यही सरकार आम आदमी की सरकार है। इस सरकार ने अपने घोषणा पत्र को अपनी आखिरी किताब मान के और जिस तरतीब ढंग से अपने वायदों को पूरा किया है, प्रो पीपल गवर्नेंस का एक बेंचमार्क स्टेब्लिश किया है जिसको देश की किसी भी और सरकार द्वारा टच कर पाने में बहुत वक्त लगेगा। और ऐसा मैं आंकड़ों की बिना पर कह, कह पा रहा हूँ। मसलन delhi की सरकार देश की एकमात्र ऐसी सरकार है जिसने अपने बजट का 12% हेल्थ के ऊपर खर्च किया, अपने कुल बजट का 25% शिक्षा के ऊपर खर्च किया, जो इस सरकार की प्राथमिकताओं को बोल्ड कैपिटल और अंडरलाइन में लिखे जाने के लिए पर्याप्त है। वहीं जो हमारा विपक्ष है, जो तथाकथित विपक्ष है, वो हमेशा इस जुगाड़ में लगा रहा कि कैसे आम आदमी पार्टी के गवर्नेंस की लकीर को मिटाकर छोटा किया किया जाए, जबकि हमारा प्रयास हमेशा अपनी बड़ी लकीर खींचने का रहा है। और जनता अपने आप तुलना कर लेती है, जनता बड़ी समझदार है, वो कंपेयर कर लेती है, कंपेयर करके जान जाती है कि कौन हमारे हक में काम कर रहा है और कौन हमारे खिलाफ काम कर रहा है। मसलन बिजली पानी के वादे के ऊपर आप भी कर रहे हैं, हम जिन आप भी उन वादों का हवाला दे रहे हैं जिनके आधार पे सरकार बनी है। बिजली पानी का वायदा हमने बहत्तर घंटे में पूरा कर दिया था। इसके बाद शिक्षा और स्वास्थ्य दो ऐसे आम आदमी पार्टी की सरकार के उपक्रम रहे हैं जिनके ऊपर जो काम delhi की सरकार ने किए हैं उसका लोहा विपक्ष भी मानते हैं, विरोधी भी मानते हैं। मतलब मोहल्ला क्लिनिक आइकॉनिक है इस समय। हम नहीं कह रहे हैं, देश नहीं कह रहा है, दुनिया के लोग कह रहे हैं। मतलब पहले एक ज़माना हुआ करता था, लोग कहते थे जापान से सीखो, जर्मनी सीखो, अमेरिका से सीखो। अमेरिका कहता है कि हेल्थ प्रॉब्लम्स को कैसे रिजॉल्व करते हैं लोकल लेवल पे, थ्री टायर आर्किटेक्चर के बेसिस पे, वो जाके delhi सरकार से सीखो। मोहल्ला क्लिनिक बेस्ट एग्जांपल है इस तरह की समस्याओं के समाधान के लिए। तो आप देख सकते हैं कि delhi की सरकार के अंदर एजुकेशन के क्षेत्र में जो रिवोल्यूशन लाया गया, जो बदलाव लाया गया है, जहाँ पे आप सबकी जानकारी में है ये बात कि हमारा ये मानना नहीं है कि खाली इंफ्रास्ट्रक्चर बदल देंगे आप तो स्कूल बेहतर हो जाएंगे तो बच्चे बेहतर हो जाएंगे, पढ़ाई बेहतर हो जाएगी। हमसे पूछने के बजाय हम चुनौती देते हैं, सड़क पे चलने वाले दस आदमियों से पूछिए, आठ आदमी दिल्ली के सरकार के कामकाज की गवाही देंगे अगर आप बिजली, पानी, शिक्षा और स्वास्थ्य पे सवाल करेंगे तो।
शिक्षा पर जहाँ तक बात है, मुझे याद आ रहा है कि आप लोगों की सरकार ने ये वादा किया था कि 20 डिग्री कॉलेज खोले जाएंगे और अभी तक क्या स्थिति है मुझे अभी पता नहीं है, शायद आप बता पाएँ। शिक्षा को लेकर के एक दूसरा जो अभी ताज़ा तरीन जो विवाद चला है वो विवाद है कि क्लासरूम में सीसीटीवी कैमरे लगाने की योजना थी। जो सड़क पे सीसीटीवी कैमरे लगाने की योजना थी वो आज तक तो हकीकत में उतर नहीं पाई। तो क्लासरूम में, और उसका विरोध भी हो रहा है, लोग कह रहे हैं कि इससे जो निजता है, जो एक स्वाभाविकता है क्लासरूम की, वो उस वो प्रभावित होगी। तो इस इन दोनों इश्यूज पे क्या आपका कहना है?
देखिए, सूचनार्थ तो मैं ये बताना चाहूँगा कि दिल्ली की सरकार ने पिछले तीन साल में सात हज़ार तीस नए कमरे बनाए, जो इक्वलेंट टू साढ़े तीन सौ नए स्कूल हैं, जबकि पिछली सरकार जो है उसने स्कूलों के एस्टेब्लिशमेंट के बाद मात्र आठ सौ कमरे बनवाए पिछले पंद्रह साल में। तो आप दोनों के अंतर से स्पष्ट समझ सकते हैं कि कौन सी सरकार शिक्षा के अंदर सुधार के लिए कटिबद्ध नज़र आ रही है, कौन सी सरकार गंभीर नज़र आ रही है। बीस नए स्कूल भी खोले गए हैं और लगातार हाथ जोड़ के एलजी साहब से, चूंकि दुर्भाग्य ये है दिल्ली के अंदर मल्टीप्लिसिटी ऑफ अथॉरिटी होने की वजह से कि ज़मीन जो है सीधे सीधे डीडीए के अधीन आती है और डीडीए की कुर्सी पे भारतीय जनता पार्टी द्वारा नियुक्त एलजी साहब बैठे हुए हैं। तो हर एक काम के लिए जहां ज़मीन की आवश्यकता है हम मजबूर हैं उनके सामने हाथ पसारने को। तो हमने कई सारी रिक्वेस्ट जो है लैंड एलोकेशन को लेकर उनके पास डाली हुई है। हमने रिक्वेस्ट डाली हुई है स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के लैंड के लिए, हमने रिक्वेस्ट डाली हुई है अलग अलग कॉलेजेस में भीड़ बढ़ रही है, दिल्ली सरकार के जो कॉलेज हैं तो उसमें अलग कैंपस खोलने के लिए, नए कॉलेजेस खोलने के लिए रिक्वेस्ट डाली हुई है। अब तक हम अस्सी नब्बे परसेंट काम अपने उसका कर चुके हैं घोषणा पत्र का। आने वाले दो वर्षों में ये सारे काम किए ही जाएंगे। देखिए, महिला सुरक्षा का, समाज की सुरक्षा का मसला आम आदमी पार्टी के दिल के बेहद करीब है और आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि टेंडर हो चुका है और काम शुरू हो चुका है और डेडलाइन भी आ चुकी है कि सात महीने के अंदर दिल्ली के अंदर सीसीटीवी कैमरा लगभग सवा दो सौ करोड़ रुपए की लागत से एक लाख चालीस हज़ार कैमरे लग जाएंगे। आज की तारीख में जहां छोटे छोटे नौनिहालों की जो सुरक्षा है वो खतरे में पड़ी हुई है। मेरी निजता मेरे अस्तित्व के बाद है कि मेरे अस्तित्व के पहले है? तो निजता का प्रश्न खड़ा करने वाले सभी साथियों के प्रश्नों का सम्मान करते हुए उनसे गुजारिश करना चाहूँगा कि स्थिति बहुत ख़राब है दोस्तों, हमको डिटरेंस क्रिएट करना पड़ेगा। और सीसीटीवी कैमरा सिर्फ एक डिटरेंस है। ये भय होता है कि कहीं हम देख लिए न जाएं, कहीं हम पकड़े न जाएं।
एक साल से जो लड़कियां हैं स्कूलों में उनको सैनिटरी पैड नहीं मिले, ये कैसे हो गया?
मुझे लगता है इसमें ये योजना शुरू की जा चुकी है। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं प्रशासनिक भूलवश जो फाइल रही होगी, जो जो अमूमन होता है, वो फाइल कहीं दबी रह गई होगी, किसी का ध्यान नहीं गया होगा। पर इस योजना पे काम शुरू हो चुका है और जो पहले की ये पुरानी योजना है ये, I think सहेली या कुछ नाम है इस योजना का, तो वो योजना अब क्रियान्वित हो चुकी है। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, तो काम हुआ, ये अच्छी बात है।
जी। आ, एक चीज़ और, एक बहुत बड़ा युवाओं के लिए बहुत ही लुक्रेटिव ये वादा था वाईफाई जोन बनाने का। तीन साल में वाईफाई जोन अभी तक दिखे नहीं।
हमने पूरी दुनिया में जहां लार्ज स्केल में वाईफाई प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट हुए हैं, उन सब का हमने कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कराया, स्वाट एनालिसिस कराया और इन सारी एनालिसिस कराने के बाद हमने ये पता करने की कोशिश करी है कि लार्ज स्केल इम्प्लीमेंटेशंस जो हुए हैं उनमें फेलियर के कॉजेज़ क्या हैं, ताकि उनको हम अपने यहाँ जब इम्प्लीमेंट करें तो रूट आउट कर सकें। तीन साल हो गया हमको काम करते हुए। आपने देखा कि हमने किसी भी वायदे को कहा हो कि ये वाला वायदा 2021 में पूरा होगा, ये वाला वायदा दो, हम सारे वायदे अपने कार्यकाल के अंतर्गत ही पूरा करने की कसम खा रहे हैं और कर भी रहे हैं। वहीं दूसरी सरकारें इस देश में अपने वायदों को जुमला करार देती हैं। अब देखिए गोयल साहब, मैं एक मंत्री की अगर बात करूं, बिजली मंत्री थे पीयूष गोयल साहब, 2016 में कहा देश के सारे गांव जुड़ जाएंगे इस बिजली से 2017 में, 17 में बोले 18 से, 18 में बोले 2022 में।
दिल्ली के निवासियों के लिए एक और बहुत वो एक कंसर्न वाला मसला है, जो अनऑथराइज्ड कॉलोनीज़ हैं उनको रेगुलराइज करने का वादा हुआ था और लोग उम्मीद कर रहे थे। हालांकि सीलिंग जो चल रही है और सीलिंग से काफ़ी अब तो घर घर तक पहुंच गई है सीलिंग, तो ये रेगुलराइज करने का क्या योजना है आप लोगों की और इस पर क्या अभी तीन साल तक तो ऐसा कुछ दिखा नहीं, आगे क्या योजना है आप?
delhi की सरकार ने कैबिनेट नोट पास करके कानून बना के अब ये प्रावधान भी कर दिया है कि इन अनधिकृत कॉलोनियों के अंदर भी एमएलए के पैसे से, विधायक के निधि से विकास के काम होंगे। तो नालियाँ, सड़कें इत्यादि बनना जो कभी होता नहीं था, ये सारे काम अब संभव हैं। तो अनधिकृत कॉलोनियों के कागज़ पे रेगुलराइज होने का काम शेष है, रजिस्ट्री शुरू होने का काम शेष है, लेकिन अब ये अनधिकृत कॉलोनियाँ पिछले सरकारों की तरह उपेक्षा का शिकार नहीं रहेंगी, यहाँ पे काम होंगे।
जो दिल्ली का पॉल्यूशन लेवल है वो हमेशा हर साल ऐसा होता है कि जब भी जनवरी आती है, जब भी थोड़ा बहुत फॉग शुरू होता है तो ऐसा होता है कि उसका पीपीएम लेवल अचानक 500 से ऊपर पहुंच जाता है। तो क्या है इसके, इसको लेकर के कोई ऐसा खाका है आप लोगों के दिमाग में कि पॉल्यूशन को लेकर के जो सबसे, वो सबसे ज़्यादा एक स्थिति है कि जिससे लोग बीमार पड़ते हैं, तमाम तरीके की उससे मौतें होती हैं, कई सारे सर्वे भी हो चुके हैं, तो कोई इसका कोई खास कोई ठोस पहल आपकी तरफ से?
दिल्ली के अंदर जो प्रदूषण है उस प्रदूषण के लिए मात्र दिल्ली की जनता जिम्मेदार नहीं है और दिल्ली की सरकार द्वारा ही एकल प्रयास किए जाने से इस समस्या का समाधान निकल सकता है, ये भी आवश्यक नहीं है। इसके तमाम प्रमाण आ चुके हैं। अभी कुछ महीने पहले जब ये पीएम लेवल बहुत रेड जोन में था, तब नासा की तस्वीरें जारी की गई थी, इसमें पता चला था कि हरियाणा, पंजाब में पराली की जो समस्या है वो एक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है। इसके अलावा जो पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन का contributor, P M two point five specially, वो अफगानिस्तान से बॉर्डर क्रॉस करके जो पार्टिकल्स वहाँ से ट्रेवल करके आ रहे हैं वो भी दिल्ली की पोल्यूशन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो इसमें एक सेंट्रल गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ेगा। मतलब इसमें सबके साथ मिलके सामूहिक प्रयास से ही इस समस्या का समाधान निकल सकता है।
देखिए, ये ये खबर सब सारे लोगों ने पढ़ी, वो अफगानिस्तान और मध्य पूर्व एशिया से वो सब आ रहे हैं, तूफान, रेगिस्तानी तूफान, लेकिन लोगों को विश्वास नहीं हुआ।
जी जी। जी जी। हमने तो एक और प्रयास किया था, आपको जानकारी में होगा, हमने सड़कों को वैक्यूम क्लीन करने करने का एक वायदा किया था, आपको पता हो तो। हमने वो फाइल बनाई, घुमाई, जंग साहब उस समय एलजी थे, वो रोक दिए, बोले नहीं तुम्हारा काम नहीं है सैनिटेशन, साफ सफाई करना, ये तो एमसीडी का काम है, तुम नहीं कर सकते। मतलब हम करना भी चाह रहे हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम है।
ये यही वो जो कृत्रिम बारिश का जो मामला हुआ था,
वो भी हमने ट्राई किया, तो हम अपनी तरफ से तमाम प्रयास कर रहे हैं, हमने वो भी ट्राई किया, हम एक और प्रयास कर रहे हैं। फिलहाल की बात करूं मैं तो जगह जगह पे हमने एयर प्यूरिफाइंग टावर्स इंस्टॉल इस समय किया जा रहा है।
तीन सालों में विवाद भी काफ़ी रहे, बीस विधायकों के डिस्क्वालिफिकेशन से लेकर के और और बहुत बहुत सारे विवाद ऐसे रहे जिनको आपकी अपने अंदरूनी पार्टी के अंदर भी जब राज्यसभा के टिकट के को लेकर के चीज़ें हुई तो उसमें आपस में एक रिफ्ट उभरता हुआ दिखा। और उम्मीद क्या की जाए कि ये ये जो आपसी जो एका है आप लोगों की पार्टी का या जिस तरीके के विवाद हैं, अगले दो साल में इन विवादों पर कोई समाधान आप करेंगे या इनको इसी तरह से जैसे लिंगर ऑन?
देखिए, आम आदमी पार्टी नामक नदी में अगर पत्थर पड़ने से हलचल हुई तो हमको ये देखना चाहिए कि पत्थर कहाँ से आया। नदी का दोष नहीं है, पर पत्थर कहीं से आया तभी वहाँ पे रिपल क्रिएट हुआ, तभी वहाँ पे वेव्स क्रिएट हुई हैं। इंटरेस्टिंग ये है कि जब आम आदमी पार्टी से जुड़े विवाद या समस्याओं की बात आती है तो बड़ा अच्छा एक I think राहत इंदौरी साहब का शेर है कि अब कहाँ ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, अब हमारे कत्ल का इल्ज़ाम हम ही पे रख दो। मतलब हम ही परेशान हैं और हमें ही दोषी ठहराया जा रहा है। बीस विधायकों की क्वालिफि जो डिस्क्वालिफिकेशन का मसला है, इस मसले में जो नेचुरल जस्टिस का जो प्रोसेस होता है वो तक एडहेयर नहीं किया गया साहब। मतलब चुनाव आयोग अयोग्य करार देने के लिए पहली फुर्सत में लिखता है, महामहिम उसको साइन कर देता है। हालांकि बढ़िया महामहिम ने बड़ी रफ्तार से उस पर साइन कर दिया राष्ट्रपति महोदय ने। दिल्ली की जनता के हित के और भी कुछ फाइलें पड़ी उस पर भी साइन कर देते तो दिल्ली की जनता का भला भी हो जाता है।
जब से नए एलजी आए हैं और उन्होंने कुछ फाइलें तो पास की हैं, पास की हैं, तो इसका इसका मतलब क्या है कि आ, क्या ऐसा इसका संकेत माना जाए कि राज्य और केंद्र के बीच में कुछ सहयोगात्मक रुख आ, सामने आया है?
की हैं की हैं और इसके लिए वो हृदय से हृदय से साधुवाद के पात्र। देखिए, ऐसा तो नहीं हुआ एक बार भी कि बड़ी आसानी से सब कुछ हो गया हो, केक वॉक तो नहीं रहा, पर चूंकि दिल्ली की जनता के हित का मामला है, हम तो हाथ जोड़ना पड़े, घुटनों पे आना पड़े, गिड़गिड़ाना पड़े तो भी एलजी साहब के सामने गिड़गिड़ाने को, हाथ जोड़ने को तैयार हैं। और वो हमने एक बार नहीं कई बार किया है। और जब जब एलजी साहब का मन पिघला है, दिल्ली की जनता के हितों का ही ध्यान रख के पिघला हो, हमने हर बार उनका साधुवाद किया है, हर बार उनका धन्यवाद किया और आगे भी करेंगे।
आ, अभी जिस मुद्दे को लेकर के आम आदमी पार्टी सरकार में आई, उसी मुद्दे को लेकर के बीजेपी के जो दिल्ली यूनिट है और उसके जो प्रमुख है मनोज तिवारी जी, एक भ्रष्टाचार विरोधी अभियान चलाने की घोषणा उन्होंने की है, जनांदोलन की सात दिन की। तो भ्रष्टाचार के जो आरोप लगा रहे हैं, उन आरोपों का क्या है?
तिवारी जी बोलते हैं, भ्रष्टाचार के ऊपर बात करते हैं, तो ऐसे लगता है ना कि जैसे वो शोले फिल्म में डाकू गब्बर सिंह थे, वो अहिंसा के ऊपर प्रवचन दे रहे हैं। हमारे यहाँ भोजपुरी में कहावत कहते हैं, सूप तसूप चलनियो बोले जेकर बहत्तर छेद। समझ रहे हैं आप? भारतीय जनता पार्टी आकंठ भ्रष्टाचार में डूबी हुई एमसीडी को चलाने वाली पार्टी है। दस साल की विफलताओं का, निकम्मेपन का, आर्थिक भ्रष्टाचार का एमसीडी से बड़ा ज्वलंत प्रमाण हो नहीं सकता। विश्व की भ्रष्टतम संस्थाओं में से एक है जिसको हम नहीं, CAG, high court, supreme court, lower court और पार्लियामेंट्री पैनल तक एक बार नहीं कई बार बुरी तरह से लताड़ चुके हैं। पूछें,
देखिए एक देखिए एक चीज तो है कि भ्रष्टाचार का एक ऐसा मुद्दा है जो दोनों पार्टियाँ एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाती हैं, लेकिन लेकिन एक लेकिन लेकिन एक सवाल मेरा है कि आप जिस भ्रष्टाचार मुक्त दिल्ली को देने के लिए जिस मुद्दे पर आप आए थे, क्या आप समझते हैं कि आप दे पाए?
पर कथनी करनी में फर्क किसके है वो देखना पड़ेगा। नहीं, बिल्कुल नहीं, एकदम सही बात है। हालाँकि अभी कुछ दिन पहले की बात है, आंकड़े जारी हुए थे, दिल्ली की सरकार के अंदर इक्यासी प्रतिशत कमी आई है भ्रष्टाचार में, और केंद्र की सरकार जो बीजेपी की सरकार में 67 परसेंट की भ्रष्टाचार के मामलों में बढ़ोतरी आई है। ये आंकड़े आए थे और बाकायदा हमने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी। तो ये एक किस्म का इंडिकेटर है, लेकिन मैं आपकी बात से सहमत हूँ। मामला तब तक तो ठीक था जब तक कि एसीबी हमारे पास थी, लेकिन एसीबी के जरिए भ्रष्टाचारियों पर जैसे ही हमने नकेल कसनी शुरू की, भारतीय जी एंटी करप्शन ब्रांच की मैं बात कर रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी तक जो पैसा भ्रष्टाचार का जिस पाइप से पहुँचता था वो पाइप चोक होने लगा।
एंटी करप्शन ब्यूरो,
तो भारतीय जनता पार्टी के केंद्र की सरकार के इशारे पर जबर जबरन जो है एसीबी, जबरन कह रहा हूं मैं, मतलब वहां पे पुलिस फोर्स, सशस्त्र सेना बल लगा के उस ऑफिस को हमारे कब्जे से छीन लिया गया और उसके बाद इसको नियंत्रित करने में थोड़ा सा मुश्किल हो रही है, थोड़ी सी परेशानी हो रही है। हमने दूसरा रास्ता अपनाया, जनलोकपाल बिल पास किया, भेजा सेंटर के पास, सेंटर उसके ऊपर भी बैठ गया, हमें लगा थोड़ा सा उससे भी हो जाएगा। तो इसके बावजूद देखिए नीचे के लेवल पे करप्शन होगा, सरकार के लेवल पे करप्शन में भारी कमी आई है और इसके तमाम उदाहरण हैं। और ये तमाम जो सर्वेक्षण आ रहे हैं अखबारों में, जो थर्ड पार्टी कराती है, आम आदमी पार्टी नहीं कराती है, ये एंडोर्स भी कर रहे हैं, आम आदमी पार्टी के इस कथन को टेस्टिफाई भी कर रहे हैं। लेकिन मैं आपसे सहमत हूँ, हम उम्मीद करते हैं सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उससे कुछ ना कुछ ऐसा निकल के आएगा जो दिल्ली की सरकार को ज़्यादा एम्पावर करेगा भ्रष्टाचार पर नकेल कसने के लिए दिल्ली में।
आगे की क्या योजना है? जितना कुछ बचा है, कोई खाका है दो सालों में आप किस तरीके से क्या क्या पूरा करेंगे?
जी बिल्कुल खाका है। आगे आने वाले समय में बहुत लार्ज स्केल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स इनिशिएट होने वाले हैं। हालांकि ग्यारह फ्लाईओवर बनाए हैं हमने, कीर्तिमान स्थापित किया है। भ्रष्टाचार में भी कमी आई और पैसे बचाए हैं हमने पिछले तीन सालों में। आने वाले समय में इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमारा काफ़ी फोकस रहने वाला है। स्पोर्ट्स को, आर्ट एंड कल्चर को हम काफ़ी प्रमोट करने वाले हैं। इसके अलावा delhi की सरकार की प्रायोरिटी लिस्ट में पॉल्यूशन भी है, जिस पे हम चीज़ों को बेहतर करने का प्रयास करेंगे। स्वास्थ्य के क्षेत्र में पॉलीक्लिनिक के ऊपर फोकस है, नए हॉस्पिटल्स के ऊपर फोकस है। हमारा जो आइडियल सिचुएशन हम चाहते हैं delhi में क्रिएट करना, वो है three tier health care system, ताकि जो बड़े अस्पतालों पे लोड है उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकें तीन भागों में, और लोड कम होने से फिर हाई क्वालिटी हेल्थ केयर जो है डोर स्टेप पे अवेलेबल होगा। तो इन तमाम चीज़ों पे हम अपना, हमारा ध्यान है। हमारी कोशिश तो ये है कि अगर कहीं से भी आसमां का निज़ाम हमारे पास एक दिन के लिए भी आ जाए तो हम आसमान के सारे सितारे तोड़कर जनता के नाम कर दें।
आप देख रहे थे नवोदय टाइम्स का Facebook और यूट्यूब लाइव। इस यूट्यूब लाइव को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन को आप क्लिक करें। Thank you, शुक्रिया।